हेलो एवरीवन, ApronGirl के इस वीडियो में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे बहुत ही टेस्टी और खूब हेल्दी नूडल सूप। हर माँ की यही प्रॉब्लम होती है कि बच्चे घर का खाना पसंद नहीं करते, पर हमारा ये नूडल सूप बच्चे और बड़े दोनों ही बार बार आपसे घर पर बनवाएंगे। सबसे पहले हम 2 गाजर, 10 से 11 टमाटर और 1 छोटा प्याज लेके उन्हें काट लेते हैं। अब एक पैन में 2 चम्मच ऑलिव ऑयल डालकर उसे थोड़ा गर्म करते हैं। हम ऑलिव ऑयल यूज कर रहे हैं क्योंकि ये हेल्दी होता है, पर आप चाहें तो इसकी जगह बटर भी डाल सकते हैं। अब इसमें लहसुन की 10 फांके डालते हैं, इसे थोड़ा चलाते हैं और डालते हैं कटा हुआ अदरक। मैंने करीब 3 इंच अदरक को काट कर डाला है। अब डालते हैं कटा हुआ प्याज, इसे थोड़ा चलाकर हम डालते हैं 2 इंच दालचीनी का टुकड़ा और 2 तेज पत्ते। अब डालते हैं अपनी कटी हुई गाजर। सूप बनाने के लिए सब्जियां किसी भी आकार में कटी हों तो चलेंगी। थोड़ा चलाकर अब इसमें डालते हैं ये कटे हुए टमाटर और डालते हैं 1 चम्मच नमक, आधा चम्मच काली मिर्च पाउडर, थोड़ी Fresh Oregano, 5 से 6 Basil Leaves और थोड़ी Parsley. ये सब हर्ब्स अगर फ्रेश ना मिले तो इनके ड्राइड वर्जन्स किसी भी अच्छे स्टोर में मिल जाएंगे, वरना इनकी जगह कोई भी इटालियन सीजनिंग डाल सकते हैं। और अब इसमें डालते हैं 1 लीटर पानी और इसे ठीक से उबलने देते हैं। देखिए, अब जब ये ठीक से उबलने लगा है तो इसे 15 मिनट के लिए ढककर हल्की आंच पर पका लेते हैं। 15 मिनट बाद हम इसे खोलते हैं। सब्जियां अब बिल्कुल सॉफ्ट हो गई हैं। हम इसमें से ये दालचीनी और तेज पत्ता बाहर निकाल लेते हैं। अब हम इसी बर्तन में इन सब्जियों को ब्लेंडर से पीस लेते हैं। ब्लेंडर ना हो तो इसे ठंडा कर कर मिक्सी में भी पीस सकते हैं। पीसने के बाद अब इस पूरे मिक्सचर को छलनी से छान लेते हैं। यूं ब्लेंड करके छानने से सब्जियों का ज्यादातर हिस्सा सूप में आ जाएगा और हमारा सूप नेचुरली ही गाढ़ा बनेगा। अब इस सूप को फिर से बर्तन में डालकर आंच पर चढ़ाते हैं। इसमें डालते हैं थोड़ी और ऑरिगेनो और वेजिटेबल स्टॉक के 3 क्यूब्स। वेजिटेबल स्टॉक से इसमें अच्छा सा फ्लेवर आ जाएगा। इसे अच्छी तरह से चलाकर मिला लेते हैं। अब डालते हैं 7 से 8 Basil Leaves और 1 चम्मच चीनी। अगर टमाटरों में खटास होगी तो इस चीनी से बैलेंस हो जाएगी।
और डालते हैं आधा कप कसी हुई चीज़। ये चीज़ी स्वाद हम सभी को और ख़ासकर बच्चों को बहुत पसंद आता है। इसे अच्छी तरह से मिलाकर इसे फिर से उबाल लेते हैं। बस ये हो गया हमारा सूप तैयार। अब बारी आती है नूडल्स की। एक पैन में 1 लीटर पानी लेते हैं और उसमें डालते हैं आधा चम्मच नमक। पानी को अच्छी तरह से उबाल लेते हैं। अब इसमें डालते हैं नूडल्स, करीब 200 ग्राम नूडल्स यानी एक पैकेट। ध्यान रखिएगा, नूडल्स पानी उबाल कर ही डालिएगा। अब इन नूडल्स को करीब 3-4 मिनट के लिए उबाल लेते हैं। 3-4 मिनट बाद जब लगने लगे कि नूडल उबल गए हैं तो एक नूडल को यूं तोड़कर भी देखा जा सकता है। इसकी करेक्ट टाइमिंग इसलिए ज़रूरी होती है कि अगर नूडल कम उबले तो हार्ड हो जाएंगे और अगर ज़्यादा उबले तो हलवे जैसे सॉफ्ट। अब हम इन बॉइल्ड नूडल्स को छलनी में डालकर उन पर सादा पानी डालकर ठंडा कर लेते हैं। इससे इनका स्टार्च भी निकल जाएगा। अब एक कढ़ाई में 2 चम्मच ऑलिव ऑयल डालकर उसमें 1 बड़ा चम्मच कटी हुई Basil Leaves डाल लेते हैं। अब इसमें ये नूडल्स डालते हैं। इन्हें थोड़ा स्टर करते हैं और डालते हैं 1/4 चम्मच नमक और 1/4 चम्मच काली मिर्च पाउडर। अब इन नूडल्स को 1-2 मिनट के लिए सौटे करते हैं और ये हो गए हमारे नूडल्स भी तैयार। अब बस अपने नूडल्स और सूप को साथ में सर्व करते हैं और घर में सबको खिलाते हैं। बच्चे तो बेसब्री से वेट कर रहे होंगे। आप इस नूडल सूप को घर पर बनाइए और बताइए कि आपको और बच्चों को ये कैसा लगा। ऐसी ही मजेदार रेसिपीज के लिए आप ApronGirl हिंदी को सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए। Bye bye.